नमस्कार मैं जिरोषिस लाइप साइель से अगर से ड्र उपएन नादमिस्रा मैटसिने स्पेसिलिस्ट आज मैं आपको बताओंगा फोलीकलाईटिस क्या होता है फोलीकलाईटिस एक एक इसकीन के बालों का एक गंभीर रोग है जो कि इस्किन के बालों के जड़ के पास छोटे-छोटे फुंसी जिसमें पस भरे दाने लाल रण के दाने होते हैं इसी को folicolitis कहते हैं folicolitis को हिंदी में कहते है फुटक सोध और कूप सोध भी कहते हैं और ये गंदगीयों के कारण होता है सरीर पे और ये ज़्यादा तर पुर्षों के डाड़ियों पे होते हैं और दोनों टांगों के बीच में होते हैं मतलब जहां पे आपके बाल हैं वहां छोटे छोटे दाने पस भरे छोटे छोटे दाने होते हैं इसी को फोलेकलाइटिस कहा जाता है तो फोलेकलाइटिस का मतलब होता है इसमें दर्द भी होता है इसमें जलन भी होता है और यह जहां पे होता है वहां पूरा रेड हो जाता ह इसी को फॉलेकलाइटिस कहते हैं फॉलेकलाइटिस का मतलब होता है कि एक इसकिन का रोग तो इसकिन के बालों का एक गंभीर रोग है फॉलेकलाइटिस जो की इसकिन के बालों के जड़ के पास छोटे छोटे फुनसी जिसमें पस भरे लाल रण के दाने होते हैं जिसमें दर पूरसों को होने वाला इसकिन रोग है जो कि पूरसों के डाड़ी पे होता है सीर पे हो सकता है जिसको सुराइसिस कहते हैं इसकाल सुराइसिस के रूप में होते हैं उसमें फूंसिया छोटी छोटी होती है उसमें पस भरे होते हैं और दोनों टांगों के बीच में यह दाने के रोम के अगल भगल इस टैफिलो कोकस औरियस बैक्टीरिया के कारण होता है और फोलेकलाइटिस एक इसकी रोग है जो की बैक्टीरिया और फंगस इंफेक्शन के कारण होते हैं जिसमें खुजली हो सकता है दर्द भी होते हैं और फोलेकलाइटिस वाइरस फंगी के कारण भी होते हैं आप इसके treatment के बारे बताऊं कि अगर किसी को फोलकलाइटीस हुआ है तो इसमें treatment में डाक्टर क्या देते हैं ऐसे तो किसी dermatologist को दिखा के तभी treatment कराना चाहिए अपने से कोई भी दवा लेने की लगाने की ज़ुरत नहीं है अब थोड़ी सी आपको जानकारी देदू मेडिसिन के बारे में मतलब मेडिसिन आपको लेना नहीं है अपने मन से मैं बता रहा हूँ कि इसमें ये सारी दवाईया चलाई जाती है तो इसमें एंटिबाइटिक टेबलेट चलाई जाती है मतलब देखने के बाद कि इसमें कौन सी दवाच चलेगी मतलब एंटिबाइटिक का भी रोल है और इसमें एंटिबाइटिक क्रीम का रोल होता है जेल का रोल होता है लोशन का रोल होता है एंटिफंगल टैबलेट का यूज किया जाता है जिल का यूज किया जाता है, क्रीम का यूज किया जाता है और इस्टराइट टाबलेट्स का भी यूज किया जाता है इसके बाद कुछ दवाईयां बताएं जिसमें बेंजाय पुरागसाइट 5% के साथ में अगर क्रीम मिपरोशीन 2% दोनों क्रीम को मिला के लगा दिया जाए तो भी ये प्राब्लम खतम हो जाएगी इसके बाद रुकलोनाजोल का भी रोल होता है जो कि 150 आप अल्ट्रनेटे 15 डेस कांटिन्यू लेने से आपको फुलकलाइटिस खतम हो जाएगा इसमें किटोकॉनाजोल का भी रोल है अगर आपको फंगस टाइब का हुआ है फुलकलाइटिस के साथ-साथ तो आपको भी लगाना पड़ सकता है तो यह सब टीटमेंट आपके फलोकलाइटिस के लिए होता है जिसको हिंदी में कहते हैं कूपसोद तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए शेयर करिए और अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब् सब्सक्राइब करें जैंहीं करें। है था कि पीक वाल है तो फीटमेंट करिये जैंहीं हिन्याएं A